पीसीएस करंट न्यूज में अभी की खबर है, भारत का पहला सकल पर्यावरण उत्पाद लॉन्च। हाल ही में उत्तराखंड सकल पर्यावरण उत्पाद लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। बता दें कि जीईपी को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami द्वारा लागू किया गया है। इसके अंतर्गत चार प्राकृतिक संसाधनों वायु, जल, वन और मिट्टी को मौद्रिक मूल्य दिया जाएगा। गौरतलब है कि जीईपी सूचकांक 2020 से 2022 तक के तुलनात्मक आंकड़ों को दर्शाता है और 0.9% की वृद्धि को दर्शाता है। चलिए अब जानते हैं सकल पर्यावरण उत्पाद यानी जीईपी के बारे में। यह पारिस्थितिक स्थिति को मापने हेतु एक मूल्यांकन प्रणाली है। इसका अर्थ है प्राकृतिक संसाधनों में हुई वृद्धि के आधार पर समय-समय पर पर्यावरण की स्थिति का आकलन करना। इसे उन उत्पाद और सेवा मूल्यों के रूप में लिया जाता है जिसमें पारिस्थितिकी तंत्र, मानव कल्याण, आर्थिक एवं सामाजिक सतत विकास को बढ़ावा मिलता है। इसमें प्रावधान, विनियमन तथा सांस्कृतिक पारिस्थितिकी तंत्र सेवाएं शामिल हैं। बता दें कि उत्तराखंड अपनी जैव विविधता के माध्यम से राष्ट्र को प्रतिवर्ष लगभग पंचानवे हजार एक सौ बारह करोड़ रुपए की सेवाएं उपलब्ध कराता है। उत्तराखंड राज्य में 71% से अधिक क्षेत्र वनों के अधीन है। गौरतलब है कि उत्तराखंड में हिमालय का भी विस्तार है और गंगा, यमुना तथा शारदा जैसी नदियों का उद्गम स्थल भी है। साथ ही कॉर्बेट एवं राजाजी टाइगर रिजर्व जैसे वन्यजीव अभ्यारण्य भी यहाँ स्थित हैं। उत्तराखंड एक ऐसा राज्य है जो बहुत सारी पर्यावरणीय सेवाएं प्रदान करता है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। उत्तराखंड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह देश का पहला राज्य बन गया है जिसने सकल पर्यावरण उत्पाद लॉन्च किया है। दो, यह एक ऐसा राज्य है जो बहुत सारी पर्यावरण सेवाएं प्रदान करता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।